Hello friends, this is Sumitra and welcome to TET Manthan. तो डिस्कस करेंगे आज हम लोग थॉर्नडाइक का मल्टी फैक्टर थ्योरी, ठीक है, एनार्चिक थ्योरी भी इसको कहते हैं, बहुतत्व का सिद्धांत भी कहते हैं, परमाणुवादी, बालू का टीला, विशेष योग्यता, हिंदी में तो मतलब बहुत सारे नाम है इसके, ठीक है। इन सबको समझेंगे कि क्यों ये नाम है इनके और देखेंगे कि किस तरीके से ये थॉर्नडाइक ने ये थ्योरी को दिया है। तो जैसे कि लास्ट वीडियो में हमने देखा, ये हमेशा से जो Intelligence एक टॉपिक है, ये सभी साइकोलॉजिस्ट का एक एरिया ऑफ इंटरेस्ट रहा है हमेशा से, कि भाई इसके अंदर काफ़ी इंटरेस्ट रहा है सभी साइकोलॉजिस्ट का। तो एल्फ्रेड बिने ने जैसे कि वन फैक्टर थ्योरी दिया, उसको थोड़ा सा क्रिटिक किया, फिर स्पीयरमैन ने उन्होंने टू फैक्टर दिए, उन्होंने बोला कि भाई दो फैक्टर होते हैं Intelligence के, एक जनरल फैक्टर और एक स्पेसिफिक फैक्टर। देन क्या हुआ, थॉर्नडाइक ने मल्टी फैक्टर दिया। उन्होंने क्या किया था, स्पीयरमैन के बेसिकली जी फैक्टर जो था उसका क्रिटिक किया, उससे डिबेट किया कि भाई जी फैक्टर नाम की कोई चीज़ नहीं होती, there is nothing like G factor, ठीक है। उन्होंने स्पीयरमैन के जी फैक्टर को बिल्कुल नकार दिया। उन्होंने कहा कि जन्म से हमें कोई Intelligence नहीं मिलती है, हम जो कुछ भी पाते हैं Intelligence की जितनी भी हमारी वृद्धि होती है, जितनी भी हमारी मतलब बढ़ती है Intelligence हमारी, वो टाइम के साथ साथ और हम बाहर से एक्वायर करते हैं, हर एक चीज़ को हम सीखते हैं। जनरल फैक्टर नाम की कोई चीज़ किसी इंसान को नहीं मिलती है। तो उन्होंने जनरल फैक्टर को एकदम काटा लगा दिया और जो स्पेसिफिक फैक्टर है उसको उन्होंने माना है कि भाई यहाँ स्पेसिफिक फैक्टर ज़रूर होता है जिसको कि हम क्या करते हैं, एक्वायर करते हैं। ये उन्होंने भी कहा था स्पीयरमैन ने कि स्पेसिफिक फैक्टर को हम एक्वायर करते हैं, तो इसीलिए इसको विशेष योग्यता का सिद्धांत जो है वो कहा जाता है। इन्होंने क्या कहा है, एक और चीज़ देखते हैं ज़रा इसको थोड़ा, ठीक है। देखिए इन्होंने कहा है कि थॉर्नडाइक ने कहा, according to Thorndike there are many elements of intelligence in any person which together form the intellect, ठीक है। इन्होंने कहा कि किसी भी व्यक्ति में बुद्धि के अनेक तत्व होते हैं जो मिलकर बुद्धि का निर्माण करते हैं। इन्होंने कहा ना एक तत्व होता है, ना दो तत्व होते हैं, ना तीन होते हैं। इन्होंने कहा कि भाई बहुत सारे तत्व होते हैं, मल्टी फैक्टर होते हैं जिसको मिलाकर Intelligence बनती है, ठीक है। एक इंसान के अंदर बहुत सारे फैक्टर होते हैं, जितनी मेंटल एबिलिटीज़ वो करता है, जितने टास्क वो करता है, उतनी ही तरह की Intelligence होती है उसके अंदर में, ठीक है। तो ऐसा कहा इन्होंने। फिर intelligence is composed of nothing but several elements और group of factor and each element और factor exhibit a specific ability. अब इन्होंने कहा बुद्धि और कुछ नहीं बल्कि सभी तत्वों का, कई तत्वों का समूह से निर्मित होती है और प्रत्येक तत्व या कारक जो होता है एक विशिष्ट क्षमता को प्रदर्शित करता है, इसीलिए इसको बुद्धि का परमाणु सिद्धांत कहा जाता है कि भाई जितनी भी एबिलिटीज़ है वो सारी अपने आप में स्पेसिफिक है, अलग अलग है और सारी इंडिपेंडेंट है, ठीक है। तो इसीलिए इन्होंने कहा है कि इस बुद्धि के जो है एक तत्व दो तत्व नहीं है, बहुत सारे फैक्टर्स हैं बुद्धि के अंदर में, ठीक है। नेक्स्ट इन्होंने क्या कहा, कि जो Intelligence है आपकी, Thorndike compared this theory to sand dunes, यानी कि रेत के टीले, saying that just as the number of particles in sand dune can not be counted, similarly the intellect also has innumerable element. यानी कि जिस तरीके से हम रेत के टीले के अंदर जितने भी कण होते हैं ना, उनको हम गिन नहीं सकते, इसी तरीके से Intelligence जो है उसको भी, उसके अंदर भी क्या है, असंख्य तत्व होते हैं, मतलब कि काउंटेबल नहीं है, इतने सारे उसके अंदर फैक्टर्स होते हैं, इतने सारे एलिमेंट्स होते हैं, उनको हम गिन नहीं सकते, इसलिए इसको बुद्धि के रेत के टीले का सिद्धांत भी कहा जाता है। और इसको कंपेयर भी उन्होंने इसी तरीके से किया है, रेत के टीले को इस तरीके से बना करके, और इसमें लेवल और वो सारी चीज़ें जो आगे हम पढ़ेंगे वो इसमें उन्होंने इस तरीके से कुछ समझाया भी है, ठीक है। तो ये था आपका जो उन्होंने कहा है। अब उन्होंने क्या कहा है कि थ्री डिफरेंट टाइप्स की Intelligence आपकी होती है। इसी में क्या है, इसमें भी बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं और ये सारी एक दूसरे से क्या होती है, इंडिपेंडेंट होती है बिल्कुल, ठीक है। तो फर्स्ट क्या बोला उन्होंने कि भाई ओफो, फर्स्ट इन्होंने क्या बोला, एब्स्ट्रैक्ट इंटेलिजेंट, यानी कि मूर्त बुद्धि या सार बुद्धि भी इसको कहते हैं हिंदी में, ठीक है। It is the ability to learn different type of verbal और मैथमेटिक मेथड एंड एक्शंस, यानी कि विभिन्न प्रकार की मौखिक अथवा गणितीय विधियों और क्रियाओं को सीखने की क्षमता है। एब्स्ट्रैक्ट इंटेलिजेंट क्या होती है भाई, आप आपकी जो एब्स्ट्रैक्ट जो बुद्धि है वो किस तरीके से काम करती है, कितने प्रभावी ढंग से काम करती है, यानी कि मैथ से रिलेटेड आपकी बुद्धि कितनी अच्छी है, रीजनिंग में कितने अच्छे हैं आप, तो उससे रिलेटेड जो आपकी क्या होंगी एबिलिटी होगी वो आपकी एब्स्ट्रैक्ट Intelligence में आएगी। कॉन्क्रीट Intelligence क्या होती है, this is the ability of business to understand and work on scientific method और equipment, which is also called mechanical intelligence भी इसको कहते हैं। ठोस बुद्धि या फिर इसको हम कॉन्क्रीट को मूर्त कह देते हैं जैसे कि, ठीक है। ये व्यवहार की कुशलता, वैज्ञानिक विधियों और उपकरणों को समझने और उन पर करने की, उन पर कार्य करने की क्षमता होती है, जिसको कि आंतरिक बुद्धि कहते हैं। यानी कि कॉन्क्रीट चीज़ों के लिए कॉन्क्रीट Intelligence, जैसे कि आपकी आ, किसी स्पेस को देख करके आपने बता दिया कि यहाँ पे ये ये चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो कॉन्क्रीट चीज़ों को देख करके बताना, जैसे कि साइंटिस्ट वगैरह होते हैं उनके अंदर में ये होती है आपकी बुद्धि, ठीक है। तो इक्विपमेंट्स को लेकर के, चीज़ों को लेकर के आप चीज़ों को क्या करते हैं, समझ पाते हैं। तो आपकी कॉन्क्रीट Intelligence यानी जो मूर्त चीज़ें हैं उनसे रिलेटेड जो आपकी बुद्धि है, जिन्हें हम देख सकते हैं, छू सकते हैं, ठीक है, तो वो आपकी होगी कॉन्क्रीट Intelligence. नेक्स्ट आता है आपका सोशल Intelligence. अब सोशल, भाई हम लोग सोशल बीइंग है, सारे समाज में रहते हैं, ठीक है। तो ability to understand and treat individual by living in society, भाई समाज में रहकर व्यक्तियों को समझने और उनसे व्यवहार करने की क्षमता, भाई जिस सोसाइटी में हम रहते हैं उनको किस तरीके से हम लोगों को समझते हैं, किस तरीके से उनके साथ बिहेव करते हैं, वो भी हमारी Intelligence का क्या है, एक पार्ट है। तो इन्होंने ये बताया और इन्हीं Intelligence को इन्होंने फोर एट्रीब्यूट्स में बुद्धि के चार इन्होंने गुण बताए, ठीक है। तो फर्स्ट क्या बताया इन्होंने, लेवल, सेकंड इन्होंने रेंज बताया, फिर एरिया और फिर गति, यानी स्तर, सीमा, क्षेत्र और गति, ये चार इन्होंने आपके एट्रीब्यूट्स दिए। तो लेवल क्या है बेसिकली, द कॉम्प्लेक्सिटी और difficulty of task one can perform, भाई किसी कार्य की कठिनाई का स्तर जिसे हल किया जा सकता है। भाई अगर आप एक जो आपका जो टास्क है उसको अगर आप इस तरीके से नीचे से ऊपर की तरफ लगाने लगे कि भाई ये टेन परसेंट डिफिकल्टी, ये ट्वेंटी परसेंट डिफिकल्ट है, ये थर्टी परसेंट, ये फोर्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट, तो वो बच्चा किस लेवल तक के टास्क को जो है कंप्लीट कर पा रहा है उसको आप उसकी Intelligence में काउंट करेंगे कि भाई बच्चा जो है वो किस लेवल तक का टास्क कर पा रहा है, ठीक है। तो उसको हम कहते हैं स्तर, ठीक है। नेक्स्ट है आपका रेंज यानी कि सीमा। अब क्या होता है, the variety of task of given difficulty that we can solve. ये कठिनाई के कार्यों की विविधता को संदर्भित करता है जिसे हम हल कर सकते हैं। भाई किस रेंज तक का काम कर पा रहा है, हमने देखा किस लेवल तक का काम पर कर पा रहा है और उसके अंदर किस तरीके के टास्क, वैरायटी ऑफ टास्क, उस रेंज में भी वो कितनी वैरायटी से चीज़ों को कर पा रहा है। भाई आपने एक सम दिया बच्चे को, एक बच्चा जो उसको सिर्फ एक तरीके से सॉल्व कर पाता है, एक दूसरे बच्चे को आपने सम दिया वो उसी सम को तीन तरीके से सॉल्व कर पाता है, तो वो क्या है, उसकी रेंज है, ठीक है। उस टास्क को करने की उसकी क्या हुई, रेंज हुई। वो एरिया क्या है आपका, area is the summation of all the ranges at each level of intelligence processed by an individual. यानी कि सीमा का अर्थ क्या हो गया, प्रत्येक स्तर की कुल संख्या जिस पर व्यक्ति प्रतिक्रिया देने में सक्षम है। अब आपने पढ़ा कि रेंज होता है, ठीक है, रेंज में आपने देखा भी बच्चा किस रेंज तक को सॉल्व कर सकता है। अब बहुत सारी रेंज को अगर हम समअप करते हैं तो वो आपका क्या होगा, एरिया बन जाता है। भाई इतनी सीमा तक ये बच्चा जो है, इस एरिया तक ये बच्चा जो है वो सोच सकता है, ठीक है। रेंज को सारे को हम समअप करते हैं अगर कि भाई इस रेंज तक का काम बच्चा कर सकता है, उन सबको अगर हम समअप करते हैं उन सबको, तो भाई इतने एरिया तक, एक कहते हैं ना पर्टिकुलर एरिया तक ही बच्चा जा सकता है, एरिया तक ही वो डेवलप कर सकता है, एरिया तक सोच सकता है, तो वो आपका किस में आता है, एरिया में आता है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका speed, the number of task one can complete in a given time. ये उन कार्यों की संख्या को संदर्भित करता है जो एक निश्चित समय में पूरा हो सकते हैं या पूरा किया जा सकता है या कोई कर सकता है, ठीक है। तो स्पीड क्या है भाई, आपने बच्चे को टास्क करने के लिए दिया, ठीक है, आपने उसकी रेंज देखी, लेवल देखा, बट आपको एक चीज़ और भी देखनी है कि उसकी स्पीड क्या है करने की, वो भी उसकी Intelligence को दर्शाता है कि भाई उसकी स्पीड क्या है, किस स्पीड में बच्चा काम करता है। अब एक बच्चे ने चार सम को सॉल्व किया आपके, तो उन्होंने फाइव मिनट में सिक्स मिनट में कर दिया। एक वही दूसरा बच्चा जो है उन्हीं चार सम्स को करने में या चार क्वेश्चंस को करने में वो दस मिनट लगाता है, पंद्रह मिनट लगाता है। तो आप देखेंगे किसी टास्क को करने की आपकी स्पीड कितनी है, एक स्पीड में आप कितने टास्क को कंप्लीट कर पाते हैं, ठीक है, तो वो आपका स्पीड में काउंट होता है। तो इन्होंने इस तरीके से चार जो है आपके एट्रीब्यूट्स दिए, तीन तरह की इन्होंने Intelligence को माना और इन्होंने कहा कि Intelligence जो है आपकी वो ग्रुप है, बहुकारक सिद्धांत इसीलिए कहा है इन्होंने, ठीक है, कि भाई बहुत सारे जो एलिमेंट हैं, बहुत सारे जो फैक्टर्स हैं वो Intelligence में होते हैं। एक दो तीन इन्होंने मतलब उसको नहीं माना है। जी फैक्टर को इन्होंने क्या किया है, जो स्पीयरमैन का था उसका इन्होंने बिल्कुल भी समर्थन नहीं किया है, उसको क्रिटिक किया है, उसके साथ में डिबेट किया है कि जी फैक्टर नाम की कोई चीज़ नहीं होती है। स्पेसिफिक फैक्टर को इन्होंने माना है स्पीयरमैन के कि भाई हाँ स्पेसिफिक फैक्टर होता है और वही हम अर्जन करते हैं अपने एनवायरनमेंट से, अपने एक्सपीरियंसेस से, ठीक है। तो ये इनकी थ्योरी थी और इससे रिलेटेड क्वेश्चंस जो है CTET में तो कुछ मतलब काफ़ी कम ही आते हैं, पर ये बाकी टेट एग्जाम्स में जैसे आर टेट हो गया आपका, रीट हो गया, एस टेट हो गया, उनमें ये क्वेश्चंस जो आपके इससे रिलेटेड इसी तरीके से पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। What is known as theory of sand, ठीक है, सैंड थ्योरी जो है, बालू का सिद्धांत जो है वो किसे कहा जाता है? One factor theory, multi factor theory, triarchic theory या फिर ग्रुप फैक्टर थ्योरी, यानी कि एक कारक सिद्धांत, बहुकारक सिद्धांत, त्रितंत्र सिद्धांत, ग्रुप फैक्टर, वो ग्रुप फैक्टर का यहाँ पे त्रिआयामी नहीं आएगा, ठीक है। तो ग्रुप फैक्टर थ्योरी यानी कि बहुत सारे फैक्टर्स, ग्रुप फैक्टर यानी कि क्या बोलेंगे हिंदी में इसको, माइंड से निकल गया अभी तो, लेकिन इसकी क्या थ्योरी रहेगी आपकी, व्हाट इज द थ्योरी, बालू का सिद्धांत किसे कहा जाता है, ठीक है। तो बालू का सिद्धांत किसको कहेंगे हम लोग, बहुकारक सिद्धांत को, ठीक है, बहुकारक सिद्धांत को कहेंगे, जो कि थॉर्नडाइक का है, आपको पता ही है, ठीक है। समूह कारक, ग्रुप फैक्टर को कहेंगे हम समूह कारक, ठीक है। नेक्स्ट है आपका how many element, how many types of intelligence did Thorndike given. Thorndike ने कितने टाइप की Intelligence बोली है, कितने प्रकार की है, एक दो तीन चार, तो इन्होंने क्या कहा, तीन प्रकार की Intelligence है। वैसे इन्होंने ये नहीं कहा कि तीन फैक्टर हैं, ठीक है। अब आप इसमें कंफ्यूज नहीं होना कि उन्होंने कहा था कि फैक्टर नहीं है, इन्होंने फैक्टर नहीं बोला है, थ्री टाइप्स उन्होंने डिवाइड किया है। जैसे कि उन्होंने बोला कॉन्क्रीट है, एब्स्ट्रैक्ट है और सोशल Intelligence है, तो इस तरीके से उन्होंने थ्री टाइप दिए हैं आपके, ठीक है। नेक्स्ट है आपका who gave multi factor theory of intelligence, बुद्धि का बहुकारक सिद्धांत जो है वो किसने दिया है, अल्फ्रेड बिने, स्पीयरमैन, गार्डनर या थॉर्नडाइक। तो अभी अभी हमने पढ़ा कि किसने दिया है, थॉर्नडाइक ने दिया है। इसी तरीके की कुछ जो क्वेश्चंस होते हैं वो आपके आते हैं इससे रिलेटेड, ठीक है। Which of the following statement is not true about intelligence, बुद्धि के बारे में कौन सा कथन ऐसा जो सत्य नहीं है। This is a personal mental capacity, यानी कि एक व्यक्ति की मानसिक क्षमता है ये आपकी पर्सन's मेंटल कैपेसिटी, ठीक है। इट हेल्प टू अडेप्ट या रिकनसाइल, ये अनुकूलन और सामंजस्य स्थापित करने में सहायक है। It is judged by the quality of behaviour, यानी कि ये व्यवहार की गुणवत्ता से आंकी जाती है। This is permanent and unchangeable feature, यानी कि स्थायी और अपरिवर्तनशील विशेषता है। तो बिल्कुल इसके अंदर नॉट कहा गया है, आपको नॉट ट्रू बोला है। तो ये क्या होगा आपका, ये अस्थायी और अपरिवर्तनशील विशेषता बिल्कुल नहीं है, परमानेंट नहीं होती बुद्धि कभी भी, अनचेंजेबल नहीं होती है। आप जैसे कि हम लोग पढ़ ही रहे हैं कि भाई बुद्धि को आप क्या कर सकते हैं, एक्सपीरियंस के बेसिस पे आप इसको क्या कर सकते हैं, बेहतर बना सकते हैं। कुछ फैक्टर्स को हम बिल्कुल चेंज कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल परमानेंट है, एक बार आपको मिल गई बुद्धि जो है पैदा होने के टाइम तो वो कभी चेंज नहीं होगी, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। तो ये हमारा आज का डिस्कशन था। अगर आपको डिस्कशन पसंद आया हो तो ज़रूर इसे लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो Subscribe कीजिए और बेल आइकन ज़रूर हिट कीजिए, ठीक है। सभी फ्रेंड्स के साथ में शेयर भी कीजिए अपने जो भी आपकी प्रिपरेशन कर रहे हैं, CTET की या किसी भी टेट एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं। Thank you, keep learning, keep supporting.